सबको गुड मॉर्निंग। देखिए आज हम पढ़ने वाले हैं रीति मुक्त काव्यधारा के बारे में और ये हमारा आखिरी लेक्चर रहेगा जो रीतिकाल के ऊपर। इसके बाद आपका जो रीतिकाल है यहाँ पर समाप्त। चलिए तो देखते हैं फिर अपना जो रीति मुक्त काव्य रहा इसके बारे में जो मुख्य मुख्य बातें हैं उनके बारे में। देखिए रीति मुक्त काव्य के बारे में आप पहले ही पढ़ चुके हैं, जब हम रीतिकाल के बारे में पढ़ रहे थे तीनों धाराएं हमने इसकी कर ली थी। और ये तीन धाराएं किसने की थी? ये की थी विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने, हिंदी साहित्य का जो अतीत नामक उनका ग्रंथ रहा है उसमें। ठीक है, इनको एक बार आप देखिए। एंड इसके साथ ही साथ अगर आप देखें <clears throat> तो इसमें कौन सी मुख्य चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है कि इस काव्यधारा के जो लेखक रहे उन्होंने ना तो लक्षण ग्रंथ लिखे और ना ही लक्षण ग्रंथों की परंपरा का पालन किया, अपितु अपनी स्वतंत्र मनोवृत्ति के आधार पर ही इन्होंने काव्य रचनाएं की हैं। देखिए इससे पहले के जो लेखक रहे रीति सिद्ध और रीतिबद्ध, उन्होंने क्या किया, उन्होंने काव्य की शिक्षा देने की बात की, उन्होंने काव्य की शिक्षा के आधार पर या लक्ष्य ग्रंथ करके जो मतलब जो शिक्षाएं थी उनको लक्ष्य करके क्या किया, अपने जो ग्रंथों की रचना की थी। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि इन रचनाकारों ने ऐसा कुछ भी नहीं किया, इन्होंने अपनी स्वतंत्र जो मनोवृत्तियां रही, जो आत्मानुभूति थी, <clears throat> ठीक है, उसी को इन्होंने क्या किया, उसी को ही इन्होंने अपने काव्य में निबद्ध किया है। तो ये चीज यहाँ पर आपको याद रख लेनी है कि रीति मुक्त कवि जो है वो किसी भी प्रकार के बंधन के में नहीं रहे कि भाई रीतिकाल के अंतर्गत है तो रीति ग्रंथ रीति निरूपण ही करना है, तो ऐसा इन्होंने नहीं किया। जिन कवियों ने राजाओं के दरबार में रहकर भी, देखिए अगर हम बात ये करें कि जो रीति मुक्त कवि रहे, देखना वैसे परिवेश में हम देखें तो ये भी क्या रहे हैं, दरबारी कवि ही रहे, क्योंकि दरबार में ही रहते थे, किसी न किसी के आश्रय में रहते थे। लेकिन यहां पर ध्यान ये रखना है आपको कि दरबार में रहकर भी इन्होंने क्या किया, अनुभूति की प्रामाणिकता तथा दायित्वमूलक जो आपका प्रेम है उसका पालन इन्होंने किया है। ये चीज इनके बारे में महत्वपूर्ण है देखना, इसको याद रख लेना कि अगर हम परिवेश की बात करें तो परिवेश में रीति मुक्त कवि भी क्या से कवि रहे हैं, दरबारी कवि रहे। लेकिन याद रख लेना है आपको कि इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपनी अनुभूति को प्रामाणिकता के साथ पूरे दायित्व के साथ जो है वो प्रेम का पालन किया कि जो उन्होंने अनुभूत किया, जो अनुभव किया, उसी को ही साहित्य में इन्होंने रखा है। ठीक है, तो ये चीज इनके बारे में मोस्ट है देखना, इसको आप अच्छे से याद रखिए। बाकी कोई खास चीज आपको याद रखने की जरूरत यहाँ पर नहीं है। आप ये भी कह सकते हैं कि किस वर्ग के हैं, तो तृतीय वर्ग के कवि जो है रीतिमुक्त कवि कहलाते हैं। ठीक है, इन्होंने ना तो काव्य के अंगों को लेकर आधार बनाकर लिखा है, ना ही लक्षण ग्रंथ लिखे, ना ही लक्ष्य ग्रंथ लिखे, बल्कि जो अपना मन है, अपना जो हृदय है, उसकी जो वृत्तियां हैं उसके आधार पर ही इन्होंने लिखा है। यहाँ पर लिखा भी ये देखिए कि हृदय की स्वतंत्र वृत्तियों के आधार पर काव्य रचना करने वाले कवि ही रीतिमुक्त कवि कहलाए। ठीक है, ये चीज ध्यान रखना है आपको। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये और रहती है देखना कि जो आपका रीति मुक्त काव्य धारा रही। यह काव्य धारा रीतिकाल में विशिष्ट स्थान रखती है, या फिर इसे क्या कहा जाता है, विशिष्ट काव्य धारा भी कहा जाता है। इसको भी आप याद रखिएगा, रीतिकालीन विशिष्ट काव्य धारा, ठीक है, ये याद रखिएगा, रीतिकाल की विशिष्ट काव्य धारा किसे कहा जाता है, ये रीति मुक्त को ही कहा जाता है। अब देखिए साहित्य ज्यादा प्रमाणिक कौन माना जाता है, जो जहां पर हम अपने फीलिंग्स, अपने इमोशंस को अच्छे तरीके से जो है वो क्या कर सकते हैं, बयां कर सकते हैं, तो उसको ही हम क्या मानते हैं कि वो साहित्य कहीं ना कहीं सही है। इसीलिए इसको आंतरिक अनुभूतियों का काव्य भी कहा जाता है। दो चीजें होगी देखना, विशिष्ट काव्य धारा या फिर आंतरिक अनुभूतियों का काव्य रीतिकाल के किन कवियों ने लिखा, आपको ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है, तो याद रख लेना है रीति मुक्त। ये प्रश्न ऐसे पूछे जाते हैं, देखना कि तीन चार पंक्तियां हैं, कोई ठीक है कौन सी गलत है, ठीक है, या फिर कौन सा असंगत कथन है कौन सा संगत है, ऐसे करके आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि रीतिबद्ध या रीति मुक्त या रीतिकाल के संदर्भ में पंक्ति के बारे में, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। मूल रूप से आत्म प्रधान और व्यक्तिगत अनुभूति, ये चीज याद रख लेनी है, आत्म प्रधान और व्यक्तिगत अनुभूतियों का काव्य, ठीक है, तो ये चीज यहां पर आपको याद रख लेना है। दैट्स इट, यही था आपका रीतिबद्ध काव्य जिसके बारे में आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। तो तीनों धाराओं में तृतीय वर्ग के कवि रीति मुक्त हुए और यह विशिष्ट काव्य धारा रही। ये क्यों विशिष्ट हुई? क्योंकि इन्होंने आत्मानुभूति और आत्मविव्यंजना को ज्यादा महत्व दिया है इस युग के लेखकों ने। परिवेश में ये भी दरबारी कवि रहे, ये आपको कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है देखना, इसलिए इस लाइन को जरूर याद रखना कि परिवेश में ये भी दरबारी हैं, पर इन्होंने रीतिवाद की जो काव्यगत रूढ़ियां हैं उनका पालन इन्होंने नहीं किया था। ये बात इनके बारे में ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। काव्यगत रूढ़ियों का पालन, मतलब काव्यगत रूढ़ियां क्या थी उस वक्त थी, काव्य की शिक्षा देना अनिवार्य या फिर उन शिक्षाओं को आत्मसात करके अपनी रचना को करना, यानी कि लक्ष्य ग्रंथ लिखना। ये दो चीजें मेन थी जो अधिकतर विद्वान यही कर रहे थे उस वक्त के जो लेखक रहे, लेकिन इन्होंने इन रूढ़ियों की पालना ना की और अपना स्वतंत्र तरीके से लेखन किया, ठीक है। तो ये चीज आप यहाँ पर अच्छे तरीके से याद रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जो है देखना, रीति मुक्त काव्यधारा के बारे में यही रहेगी। तो ये सामान्य परिचय से रिलेटेड चीजें ध्यान में रखनी है। बाकी अब हम जानेंगे कि रीति मुक्त काव्यधारा के जो प्रसिद्ध कवि थे वो कौन-कौन से रहे, ये तो आप सब लोग जानते हैं। जब से आपने हिंदी के कॉम्पिटेटिव एग्जाम देने की मतलब शुरुआत की है तब से ही आप देखते हैं कि ये कवि आपको पता है। घनानंद, बोधा, आलम, ठाकुर और द्विजदेव। इसमें रसखान का नाम किसने जोड़ा था? विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने जोड़ा था। वो उसे भी क्या मानते हैं कि वो भी जो है रीति मुक्त कवि रहे हैं। इस चीज को आप साथ में याद रखिए। लेकिन सर्वमान्य मतानुसार हमारे पास ये जो पांच नाम हैं यही क्या रहते हैं, रीति मुक्त काव्यधारा के अंतर्गत आते हैं, ठीक है।
तो इनको याद रखिएगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद दूसरी चीजें क्या रहेंगी। सबसे पहले आता है इसमें देखिए जो प्रमुख नाम है इसके बारे में ही हम देखेंगे, घनानंद के बारे में। Good morning Sarita and Shailja, late हो गए। तो सबसे पहले हम जानेंगे यहाँ पर इनके जन्म स्थान बुलंदशहर, निधन स्थल था इनका वृंदावन। तो नादिर शाही में ये मारे गए थे, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में बताया है। ठीक है, बुलंदशहर 1689 में इनका जन्म हुआ था, देखना ये चीज ध्यान रख लेना, और सत्रह सौ उनतालीस में मृत्यु। लेकिन अगर बात करें डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार, तो डॉक्टर नगेंद्र ने इनका जो जन्म माना है वो सत्रह सौ सॉरी सोलह सौ तिहत्तर माना और मृत्यु जो इनकी 1760 के आसपास इन्होंने मानी थी। ये है डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार इनका समय। लेकिन सर्वमान्य मतानुसार आपको इनका समय याद रख लेना है जो आपका रहेगा सोलह सौ नवासी से लेकर के सत्रह सौ उनतालीस तक का। ठीक है, इसको आप यहाँ पर याद रखिए। और ये इसलिए भी जरूरी हो जाते हैं क्योंकि क्रमानुसार लगाने के लिए कई बार आपको पूछे जाएंगे। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। ओके, तो ये हो गया आपका यहाँ पर इनका जो सामान्य सा परिचय, कब इनका जन्म हुआ, कब इनकी मृत्यु हुई। ठीक है, इसके अलावा कुछ अन्य चीजें हैं जहां से आपको पहले से ही प्रश्न, वैसे ये सारी चीजें ऑलरेडी ज्ञात होती हैं, लेकिन एक सही तरीके से मतलब आपका जिसको हम कहते हैं कि हमें ये चीज बतानी ही पड़ेगी, ऑलरेडी आपको पैसे पता है, लेकिन अगर हम घनानंद को सही तरीके से देख रहे हैं तो हमें इन चीजों को याद रखना पड़ेगा और एक बार फिर से जानना पड़ेगा। तो आश्रयदाता थे इनके मोहम्मद शाह रंगीला, जिनके दरबार में ये मीर मुंशी या दीवान के पद पर थे। ठीक है, प्रेमिका थी इनकी सुजान, ये सब लोग जानते ही हैं आप। और गुरु थे वृंदावन देव, और कई जगह इनका गुरु जो है नारायण देव, दोनों ही माने जाते हैं। देखना, वृंदावन देव और नारायण देव, इन दोनों को आप याद रखिएगा। और एक चीज ये रहती है कि जो मोहम्मद शाह रंगीला थे, इन्होंने इनको अपने दरबार से निष्कासित कर दिया था और इन्हें देश निकाला दे दिया था। और उसके बाद ये कहां पर चले गए थे, निम्बारक संप्रदाय में दीक्षित हो गए थे वृंदावन में जाकर। और ये प्रश्न पुराने पेपर में पूछा गया था कि जब इन्हें दरबार से निकाल दिया गया था तो ये कहाँ चले गए थे, वृंदावन में जाकर किस संप्रदाय में दीक्षित हुए थे, इस प्रकार से ये प्रश्न पूछा गया था। तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि जीवन के अंतिम दिनों में ये वृंदावन में रहे और वहां पर ये निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हो गए थे। क्यों इन्हें देश निकाला दिया गया था ये आप सब लोग जानते हैं कि घनानंद जो है वो सुजान से प्रेम करते थे, वैश्या थी। जब राजा को ये पता चलता है कि ये गाता भी अच्छा है, जो अन्य दरबारी कहते हैं, क्योंकि वो लोग उससे ज्यादा चिढ़ते थे घनानंद से, क्योंकि एक अच्छे संगीतज्ञ भी माने जाते हैं एंड जो आपका मतलब संगीत का अच्छा ज्ञान था इन्हें, ठीक है, जिसमें गंधार, भैरव, जो आपके रामकली, केदार, सोरठा इत्यादि जो चीजें रही हैं, राग रागनियां, ये सारी चीजें इन्हें अच्छे से आती थी और राजा इनका संगीत सुनना चाहते थे दरबारियों के कहने पर। लेकिन घनानंद जो है वो कहने से मतलब गाना गाने से इनकार कर देते हैं, लेकिन बड़ी मुश्किल से ये मानते भी हैं और राजा की तरफ जो है वो पीट करके और सुजान की तरफ मुख करके जो है ये गाते हैं और ये राजा अपना इसको अपना अपमान समझता है और वो उसको यहाँ से देश निकाला दे देता है। हालांकि ये आग्रह करते हैं सुजान से भी चलने का, लेकिन सुजान जो है आने के लिए मना कर देती है और इसी आधार पर इनकी अधिकतर रचनाओं में आपको सुजान जो है वो नाम भी दिखता है। और यहाँ पर आपको ये ध्यान रख लेना है कि यहाँ पर डॉक्टर नगेंद्र ने माना है कि इनका जो प्रेम है वो भले ही सुजान के शरीर से शुरू हुआ हो, लेकिन यही सुजान जो है वो ईश्वर के रूप में परिणत हुई है। मतलब सु प्लस ज्ञान सुज्ञान। आगे इसके संदर्भ में डॉक्टर नगेंद्र की एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति आएगी, उसको आप थोड़ा सा देखेंगे तो आप, आप समझ जाएंगे कि जो सुजान के लिए इनका प्रेम था, धीरे धीरे वही सुजान प्रेम जो है इनका कृष्ण प्रेम में या ईश्वरीय प्रेम में तब्दील हुआ, जिसको हम लौकिक प्रेम से अलौकिक प्रेम तक पहुंचना भी मान सकते हैं। ठीक है, तो इसी वजह से इनके काव्य में जो है वो हमें वियोग पक्ष की प्रधानता भी मिलती है और साथ ही साथ आप देखते हैं कि इन्हें प्रेम की पीर का कवि भी तभी कहा जाता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है इनके बारे में, ये आपको याद रखनी है। तो ये आपको ऑलरेडी पहले से पता है देखना, और पीजीटी की क्लासेस में हमने इसको अच्छे तरीके से मैंने आपको पहले बता भी दिया है, लेकिन एक बार फिर से इसका सामान्य परिचय जानने के लिए आपको ये चीजें जानना जरूरी है। तो वृंदावन देव और नारायण देव इनके गुरु हो जाएंगे, प्रेमिका इनके सुजान और मोहम्मद शाह रंगीला इनके जो आश्रयदाता थे। एंड वृंदावन में जाकर के संप्रदाय में दीक्षित हुए, निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हो गए थे, नादिर शाही में मारे गए सत्रह सौ उनतालीस में। ठीक है, इसके बाद इनका जो उपनाम है, उपनाम इनके बहुत सारे रहे देखना। साक्षात रसमूर्ति, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इनके बारे में। प्रेम की पीर का कवि, ये तो आप सब लोग जानते ही हैं। लाक्षणिक मूर्तिमता का कवि, प्रयोग वैचित्र्य के कवि, रीति मुक्त काव्यधारा का प्रतिनिधि कवि। तो ये जितने भी नाम हैं ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही इन्हें दिए हैं, इन चीजों को याद रखिएगा। तो सारी की सारी चीजें हैं देखना, साक्षात रस मूर्ति से लेकर के रीति मुक्त काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि की। लेकिन अगर हम पूरे रीतिकाल के प्रतिनिधि के कवि की बात करते हैं, वो मैंने आपको पीछे भी बता दिया था, वो कौन था? वो था आपका बिहारी। ठीक है, अगर रीति सिद्ध होगा तो वो हो जाएगा केशवदास। इनकी कुल रचनाओं की संख्या वैसे इकतालीस के आसपास मानी जाती है, लेकिन ये भी प्रमाणिक नहीं है, अधिकतर यही है वैसे। लेकिन जो मुख्य रचनाएं हैं आपको उनसे याद रख लेना है कि प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं। इनमें से सुजान सागर, विरह लीला, लोकसार, सुजान हित, प्रीति पावस एंड इश्कलता। लेकिन हमारे काम की कौन-कौन सी हैं ज्यादा अच्छी से जो याद रखनी है, इश्कलता हो गया, विरह लीला हो गया, वियोग वेली हो गया, कृपाकंद, घनंद कवित, रसकेली वली, प्रीति पावस। हालांकि इसके अलावा कुछ अन्य भी इनकी रचनाएं रही हैं, तो आगे हम उनके बारे में जानेंगे कि किस रचना में कौन सी बात इनकी मुख्य है, उसको थोड़ा सा देखेंगे। बाकी मुख्य मुख्य रचनाएं इनकी आपको यही ध्यान में रखनी है। रचनाओं से कभी भी घनानंद घनानंद का प्रश्न नहीं बनेगा, देखना, ये चीज ध्यान रखिए। कभी कभार आपको पूछा जा सकता है कि इनकी रचनाएं कौन सी थी या कौन सी नहीं है, तो एक बार आप इनको जरूर देखिए। अगर आपके पास शुक्ल का इतिहास है वहां से देख लेना कि उन्होंने तो नहीं माना है कुछ, लेकिन ऐसा रचना से संबंधित कोई खास प्रश्न मेरे हिसाब से नहीं बनना चाहिए इनके बारे में कि आलोचकों के मत क्या रहे हैं, इनकी स्वयं की पंक्तियां क्या थी, या फिर इनका सामान्य परिचय जो पूछा जाता है, जो मैंने आपको ऊपर बता दिया कि किस संप्रदाय में रहे, कहां पर गए ये, फिर उसके बाद जब उनको देश निकाला दे दिया गया, ठीक है, और इनके गुरु से रिलेटेड वगैरह वगैरह जो चीजें हैं ये पूछी जा सकती हैं उपनाम को लेकर के। बाकी ज्यादा रचना से संबंधित प्रश्न नहीं मिलता इनके बारे में, लेकिन फिर भी इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनके संबंध में जो कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं उनको हम एक नजर में यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर क्या लिखा है देखिए कि घनानंद के पदों का संकलन सबसे पहले किसने किया, ब्रजनाथ ने किया था। ये नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है देखना, इसको आप याद रखिएगा, ब्रजनाथ, या कई जगह इसका नाम वज्रनाथ है, तो आप इसको एक ही समझिए, ब्रजनाथ और वज्रनाथ, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने सबसे पहले जो है इनकी, इनके जो पद रहे हैं उनका संकलन किया था, किस नाम से, घनानंद कवित नाम से। मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना ये। और इसमें इन्होंने क्या किया, 500 पद जो है वो घनानंद के हैं और 8 पद जो है घनानंद की प्रशंसा में ही ब्रजनाथ ने रचे थे। मतलब टोटल क्या है, ये 508 पदों में रचित है। कौन सी, जो घनानंद कविता है, लेकिन इसमें सारे के सारे पद किसके थे, घनानंद के ही रहे, केवल 8 पद जो है इसने स्वयं लिखे, जो क्या है, जो इसने घनानंद की प्रशंसा में कहे थे। इनमें से एक बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति आती है देखना, ये कई बार पूछी जाती है, इसको याद रखिएगा, नेही महा ब्रज भाषा। इसको लिखना है तो लिख लीजिए, क्योंकि कई बार ये पंक्ति पूछी जाती है और बहुत सारे लोग जो है इसकी घनानंद की ही कर देते हैं। तो घनानंद की नहीं होगी, ये किसकी होगी, ये हो जाएगी आपकी ब्रजनाथ की, ठीक है। नेही महाब्रज भाषा प्रवीण और प्रवीण और सुंदरता ने के भेद, और सुंदरता ने के भेद, ये आपको यहां पर याद रखनी है, ये वाली भेद को जाने, ठीक है, भेद को जाने, जा नहीं, दो मात्राएं लगा देनी है इसमें। नहीं महाब्रज भाषा प्रवीण और सुंदरता ने के भेद को जाने, ठीक है। तो ये वाली पंक्ति इन्होंने कही है देखना इसके बारे में। एक और भी कही थी इसने, समझे कविता घनानंद की ही आखिर नेह की पीर तकी, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा कि ये किसकी पंक्ति है, ये हो जाएगी आपकी जो घनानंद की रचनाओं को या घनानंद के पदों को सबसे पहले संकलित करने वाले जो रचनाकार ब्रजनाथ रहे हैं उनकी, ठीक है। और ये आई थिंक आपको बुक में भी दी हुई है देखना, इसको आप एक बार जरूर देखिएगा, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ ध्यान रखनी है इनसे देखना, ठीक है, ये बात होगी। इसके बाद देखिए दूसरे नंबर पर फिर क्या नाम आता है, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र का। इन्होंने भी इनकी रचनाओं को, इनके पदों को संकलित किया था, किस नाम से, घनानंद ग्रंथावली के नाम से किया। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जो रहे हैं, ये नाम भी आपको याद रख लेना है, जिसमें जो लगभग 119 पदों में रचित है, ठीक है, घनानंद ग्रंथावली, ये भी आप ध्यान रखिए। भारतेंदु ने सुंदरी तिलक, और ये सुंदरी तिलक जो रचना है ये हमने बिल्कुल शुरुआत में जब हम साहित्य इतिहास ग्रंथ लेखन के जो आधारभूत स्रोत ग्रंथों की बात कर रहे थे वहां पर भी जान लिया था कि सुंदरी तिलक से किसका ग्रंथ रहा है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का रहा। और इसमें इन्होंने क्या किया है, घनानंद की रचनाओं का संग्रह प्रकाशित करवाया था इस नाम से। मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना कि सुंदरी तिलक से किसने करवाया, घनानंद ग्रंथावली से किसने प्रकाशन करवाया, घनानंद कवित नाम से किसने प्रकाशन करवाया। यही प्रश्न आपको यहां से बन सकता है। बाकी कोई मोस्ट इंपॉर्टेंट बात मेरे हिसाब से यहां से नहीं होनी चाहिए दूसरी, लेकिन ये ये चीजें जो हैं ये आपको थोड़ी सी याद रखनी है। जगन्नाथ दास रत्नाकर ने सुजान सागर नाम से इनकी रचनाओं का संग्रह प्रकाशित करवाया था। देखिए जगन्नाथ दास रत्नाकर भी आए जिन्होंने सुजान सागर नाम से इनकी रचनाओं को प्रकाशित किया था। फिर आता है कि लास्ट में इनकी देखिए ये तो हो गए मुख्य मुख्य रचनाकार या फिर बाद के जो विद्वान रहे जिन्होंने घनानंद की पदों को संकलित करने का प्रयास किया और अलग अलग शीर्षक उसको दिए और अलग अलग नामों मतलब नामों से इनको रखा। अब बाद में ये कह रहा है कि जो सवैया रहे देखना, इनकी रचना इन्होंने समस्या पूर्ति ढंग पर की है। अब समस्या पूर्ति क्या होता है, जो हम पीजीटी की क्लास में अच्छे तरीके से पढ़ चुके थे कि आपको एक कविता का एक अंश दिया रहता है, हमें उस कविता के अंश को पूरा करना होता है, ठीक है। तो यही आपका समस्या पूर्ति। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो सवैये लिखे रचे हैं उसने, इसकी रचना इसने क्या की है, समस्या पूर्ति के ढंग पर की है। और इसी से हम ये मानते हैं, देखिए यहाँ से ही आधुनिकता की एक शुरुआत हो गई थी सही मायने में, क्योंकि समस्या पूर्ति जो है ये भारतेंदु युगीन एक विशेषता मानी जाती है और इसके बीज जो है कहाँ से बोए जाने शुरू हो चुके थे, रीतिकालीन रीति मुक्त काव्यधारा से। और इसीलिए बहुत सारे विद्वानों ने जो है रीति मुक्त काव्यधारा से ही क्या मान लिया था कि आधुनिकता की जो शुरुआत है वो हो चली थी, लेकिन सही मायने में आधुनिक काल जो है वो लेट आया। लेकिन फिर भी इसका जो प्रारंभिक रूप है वो हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ये चीज ध्यान रखिएगा कि समस्या पूर्ति के ढंग पर किसकी रचना की इसने, सवैयों की रचना की है। डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार इनके द्वारा जो रचित पद हैं, दोहे हैं, चौपाइयां हैं, कवित इत्यादि छंद देखना, उनकी संख्या इसने इस प्रकार से मानी है। तो कवित सवैया इसने माने कितने हैं, बावन हैं। अगर हम पदों की माने संख्या की पद कितने रखे, एक हजार सत्तावन पद थे इसके, और दोहा चौपाइयों की संख्या कितनी रही, दो हजार तीन सौ चौवन इसने रखी है। तो ये चीज आप यहाँ पर डॉक्टर नगेंद्र से याद रखिएगा, लेकिन इतना जरूरी मेरे हिसाब से आपको ये नहीं है। जो ऊपर की चीजें हैं देखना, चाहे वो समस्या पूर्ति वाली बात हो, चाहे फिर इनकी रचनाओं का जो संकलन है ये किन किन विद्वानों ने किया है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा इनसे, ठीक है। तो इसको आप एक बार जरूर देखिए। ये था घनानंद का सामान्य सा परिचय और इनकी रचनाओं के संकलनकर्ता कौन कौन रहे हैं। आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है देखना कि किन किन विद्वानों ने इनकी रचनाओं को प्रकाशित और संकलित करवाया। ठीक है, तो ये कौन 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 से नाम हो जाएंगे? भारतेंदु हरिश्चंद्र, ब्रजनाथ, विश्व प्रसाद, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र एंड जगन्नाथ दास रत्नाकर। इन सब का नाम आपको अच्छे तरीके से याद रखना है। अब इसके बाद आगे जानेंगे हम <clears throat> कि घनानंद की जो रचनाएं रही हैं उनके संदर्भ में विद्वानों के विद्वानों के नहीं सॉरी जो अन्य तथ्य रहे हैं इनकी रचना में कौन कौन सी चीजें महत्वपूर्ण हैं। अगर कभी कभार रचना से संबंधित प्रश्न पूछ लिया जाए तो कौन कौन से प्रश्न बन सकते हैं उनको हम थोड़ा सा देखते हैं। तो सबसे पहले ये क्या कह रहा है यहाँ पर देखिए, एक इनकी रचना रही देखना सुजान हित। इस सुजान हित में इन्होंने क्या किया है, जो सुजान इनकी प्रेमिका रही देखना, इसके प्रति 500 से ऊपर कवित सवैये इसमें पाए जाते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मतलब नाम से याद रख लेना सुजान हित है तो सुजान के प्रति ही कितने हैं, बस यहां पर ये संख्या याद रख लेनी कि 500 से ऊपर कवित इसमें रखे गए थे इनमें। या फिर सुजान हित की रचना किस छंद में हुई है तो कवित सवैया छंद में हुई है, ये चीज याद रखिएगा, यही पूछा जा सकता है। ठीक है, फिर एक पदावली शीर्षक से भी इन्होंने रचना रची थी। हालांकि पदावली जो रही है ये किसकी है ये आप सब लोग जानते हैं कि विद्यापति ने इस शीर्षक से एक ग्रंथ लिखा और यही ग्रंथ हिंदी साहित्य में इस शीर्षक से सबसे ज्यादा प्रसिद्ध माना जाता है। लेकिन घनानंद ने भी पदावली शीर्षक से लिखा जिसमें इन्होंने एक हजार से अधिक पदों को रखा। कृष्ण की लीलाओं से उन्हीं विषयों को इन्होंने चुना है जिन्हें सूरदास, परमानंद दास आदि अष्टछापी कवियों ने अपनाया। अब आपको प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है यहां पर देखना कि सूर, परमानंद दास इत्यादि के विषयों के आधार पर रची गई रचना घनानंद की कौन सी रही। ठीक है, तो यहां पर आपको याद रख लेना है, ये हो जाएगा आपका पदावली। या फिर दोबारा ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है कि कृष्ण लीलाओं से जो कृष्ण लीलाओं से संबंधित जो रचना रही है वो कौन सी है, तो फिर दोबारा याद रखना है कि ये पदावली था। पदावली में कितने पद, पद हैं? एक हजार से अधिक पद। पांच सौ से अधिक कहां पर थे? ये थे सुजान हित में। ठीक है, ऐसे करके ही प्रश्न बन सकता है, बाकी रचना से संबंधित प्रश्न ज्यादा नहीं होगा। कृष्ण कौमुदी रही, याद रखना है आपको नाम से ही, कृष्ण की लीलाओं का वर्णन है और यमुना यश में यमुना के महात्म्य या इसकी महानता का जो वर्णन है। ठीक है, इसको याद रखिए, ये हो जाएगा इनका जो मेन चीज है। अब अगली जो चीज आती है देखिए, प्रेम पत्रिका, एक और ग्रंथ रखा इनका प्रेम पत्रिका। इसमें किसके नाम पत्र लिखा है? श्री कृष्ण के नाम पत्र लिखा है। ये ठीक वैसे ही देखना जैसे आपकी विनय पत्रिका रही जो गोस्वामी तुलसीदास ने लिखी थी राम के प्रति, राम के लिए जो प्रार्थना पत्र लिखा था उसने राम के लिए, ठीक है, एक अर्जी शैली में। ठीक वैसे ही आपका जो प्रेम पत्रिका है ये इन्होंने कृष्ण के नाम पत्र लिखा और उन्हें ब्रजवासियों की ओर से अनेक प्रकार के जो उलाहने दिए गए हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पर कि किसकी ओर से उलाहने पर दिए गए हैं, यहाँ पर जो आपके ब्रजवासी हैं उनकी ओर से। ठीक है, तो ब्रजवासी तो यही चाहते थे ना कि कृष्ण जो है वो उनके पास ही रहे, तो इसके बाद जब वो चले जाते हैं तो फिर उनका जो विरह है, ठीक है, इसके ऊपर आप देखेंगे बहुत सारी रचनाएं रही हैं, जैसे प्रिय प्रवास भी तो इसी के आधार पर ही है, ब्रजांगना विलाप तभी उसका नाम रहा, ठीक है। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि प्रेम पत्रिका में जो ब्रजवासी हैं वो कृष्ण से क्या कर रहे हैं, आग्रह कर रहे हैं, उन्हें उलाहने दे रहे हैं कि वो हमें छोड़ के जो है वो क्यों चले गए हैं, ठीक है। तो ये चीज आप इनसे याद रखिएगा, घनानंद से, ये महत्वपूर्ण है देखना इनकी जो प्रमुख प्रमुख रचनाएं हैं। अब आती है इनकी एक और रचना इश्कलता। इश्कलता में इन्होंने क्या किया, पंजाबी और उर्दू शब्दों की भरमार रखी है। और ये प्रश्न पहले पूछा गया था देखना आपको एग्जाम में कि इनकी कौन सी रचना ऐसी रही जिसमें पंजाबी और उर्दू शब्दों की भरमार है। तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि ये रहेंगे आपके घनानंद, ठीक है, या फिर इश्कलता, सॉरी इनकी रचना का नाम क्या है, इश्कलता, इसमें रखा इन्होंने ऐसे। हालांकि अगर हम बात करें घनानंद की भाषा की, तो इनकी भाषा कैसी रही है, वो ब्रज भाषा रही है, इसको आप याद रखेंगे, है ना, कि ब्रज भाषा का सबसे श्रेष्ठ कवियों में से एक कवि नाम घनानंद का ही है। इसमें प्रेम के उदात्त स्वरूप का चित्रण भी हमें मिलता है इश्कलता में। तो ये इनके नाम से ही होगा कि इसमें क्या होगा कि इनका प्रेम का जो उदात्त रूप है वो चित्रित होगा। फिर अगली जो रचना आती है विरह लीला और वियोग वेली, दोनों ही विरह पर आधारित हैं देखना, इसलिए इनको वियोग पक्ष का या वियोग प्रधान का श्रेष्ठ कवि माना जाता है, ठीक है। विरह लीला जो है ब्रज भाषा और फारसी छंद में रचित है। देखिए इसमें कौन सा छंद है, फारसी छंद, और वियोग वेली भी आपका लगभग फारसी छंद में ही चित्रित है और ये श्रृंगार निरूपक ग्रंथ रहा है। तो स्वाभाविक सी बात है, जहां पर भी वियोग और विरह की बात होगी तो श्रृंगार तो होगा ही होगा। श्रृंगार का कौन सा पक्ष होगा, यहाँ पर वियोग पक्ष होगा। बस सिंपल सी चीज आपको यही इनसे याद रखनी है और कोई मोस्ट इंपॉर्टेंट बात नहीं है। तो ये थी इनकी जो मुख्य रचनाएं और उन रचनाओं में कौन-कौन सी चीजें हैं जो आपको यहाँ पर ध्यान में रखने लायक थी। तो इन्हीं चीजों को आप यहाँ पर याद रखिएगा। और एक चीज याद रख लेना, यहाँ पर श्रृंगार की बात हुई है, देखना कि जो श्रृंगार वर्णन है ये सबसे आकर्षक अगर किसी व्यक्ति का माना जाता है रीतिकाल में, तो ये घनानंद का ही श्रृंगार वर्णन जो है वो सबसे आकर्षक माना जाता है, क्योंकि ये सिर्फ श्रृंगार ही नहीं है बल्कि इसमें स्वानुभूति भी हमें देखने को मिलती है और एक स्वच्छंद पद्धति पर लिखा गया ये साहित्य रहा इसका, स्वच्छंद पद्धति और स्वानुभूति पर आधारित श्रृंगार, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। यही बात घनानंद से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये था इनका रचना संसार और इनकी रचनाओं के बारे में जो महत्वपूर्ण चीजें हैं जिनसे प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। अब हम जानेंगे इसके बाद जो आपका घनानंद रहे इनके संदर्भ में जो आलोचक थे उनके क्या-क्या कथन हैं। तो सबसे पहले शुक्ल बाबा, इन्होंने क्या कहा है, ये जरूरी चीज है। शुक्ल ने इसके बारे में बहुत सारे कथन कहे हैं, देखना एक बार उनको आप जरूर देखिए और ये आपको आपकी बुक में मिल जाएंगे। जिन जिन लोगों ने शुक्ल का इतिहास लिया है तो अच्छी बात है, नहीं लिया है तो यहां से भी आप इस चीज को देख सकते हैं, ठीक है।
ये साक्षात रसमूर्ति और ब्रज भाषा के काव्य के प्रधान स्तंभों में है। क्या है ये? साक्षात रसमूर्ति, बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना। हमने पहले भी पढ़ा था कि साक्षात रसमूर्ति किसने कहा था? हजारी सॉरी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। और यहाँ पर पूरा कथन है कि साक्षात रसमूर्ति रही और ब्रज भाषा काव्य के प्रधान स्तंभ। आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि ठीक है, साक्षात रसमूर्ति तो है, लेकिन अगर ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि रीतिकाल में ब्रज भाषा के प्रधान स्तंभ कौन से रहे, तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि ये हो जाएगा आपका घनानंद। अच्छा, एक प्रश्न पिछले कल शायद मैंने आपको सेनापति, जो रीति सिद्ध काव्य धारा के बारे में हम पढ़ रहे थे ना, सेनापति के बारे में आपको ये याद रख लेना है कि सेनापति को, इसको याद रख लेना, रीतिकाल का वर्ड्सवर्थ भी कहा जाता है। ये लाइन लिख लेना आपने, उसमें ऐड कर लेना एक लाइन और ना, कि जो रीतिकालीन वर्ड्सवर्थ किसे कहा जाता है, तो याद रख लेना है सेनापति। अब क्यों कहा जाता है, देखिए जिस तरीके से वर्ड्सवर्थ ने प्रकृति चित्रण किया ना, ठीक वैसे ही प्रकृति चित्रण के लिए रीतिकाल में सबसे ज्यादा किसी को माना जाता है, जो षड ऋतु वर्णन के लिए भी, तो ये रीतिकाल के कवि जो सेनापति हैं इनको ही माना जाता है। और ये राम भक्ति के कवि भी हैं। ये मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि जो कवित रत्नाकर इनकी राम भक्ति से संबंधित रचना थी, उसको याद रखिएगा, ठीक है। ये लास्ट वाली क्लास में शायद मैंने उसमें ऐड नहीं किया था आपको, इसको लिख लीजिएगा साथ में, ठीक है। सेनापति, रीतिकालीन वर्ड्सवर्थ, प्रकृति चित्रण से याद रखना वैसे आपने, क्योंकि घना ये शुक्ल ने भी इसके बारे में पंक्ति कही है, देखना प्रकृति चित्रण जैसा इनका जैसा और किसी भी कवि ने नहीं किया था, ऐसी एक पंक्ति कही है, तो वहीं पर आप लिख लीजिएगा कि इन्हें रीतिकाल का वर्ड्सवर्थ भी कहा जाता है। ये बात इनसे जरूरी हो सकती है देखना, इसको याद रखिए। ओके, चलिए, तो ब्रजभाषा का प्रधान स्तंभ और साक्षात रसमूर्ति आचार्य रामचंद्र शुक्ल पहले पहल कहते हैं। दूसरी चीज कहते हैं, देखिए इनकी सी विशुद्ध सरस और शक्तिशालिनी ब्रजभाषा लिखने में और कोई कवि समर्थ नहीं हुआ। मतलब यहां पर विशुद्ध, सरस और शक्तिशालिनी ब्रजभाषा, मतलब यहां से आपको इसकी भाषा नीति भी समझ में आ रही है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार इनकी जो भाषा थी विशुद्ध थी, मतलब उसी भी किसी भी प्रकार का जो बनावटीपन या ये कठिनता हमें देखने को नहीं मिलती है, बिल्कुल सरस है, शक्तिशालिनी ब्रजभाषा है, है ना। ऐसा और कोई कवि ये समर्थ नहीं मानता ऐसा था। विशुद्धता के साथ साथ प्रौढ़ता, ऐसा नहीं है कि उसमें बचकानापन है, जब जिसको हम बालिशता कहते हैं देखना, वो इसकी भाषा में हमें देखने को नहीं मिलती। माधुर्य भी इसमें अपूर्व है, ठीक है। तो पूरी मैच्योरिटी और एक ऐसे परिपक्व कवि में जो हमें देखने को मिलता है वैसे ही ये मानते हैं। तो भाषा नीति के बारे में अगर आपको प्रश्न आए अब घनानंद से, तो फिर आपको इस पंक्ति का रेफरेंस आप दे सकते हैं। और यहाँ से ही आपको अक्सर जितनी भी बारी आपने प्रश्न पूछे होंगे, देखे होंगे ना, जहां तक मेरा अपना एक्सपीरियंस रहा है, मुझे ऐसा लगता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक के आधार पर जो भी मान्यताएं रही हैं काफी हद तक वो सही रही हैं। तो भाषा अगर पूछी जाएगी या भाषा के संदर्भ में कभी पंक्तियां आपको पूछ ली जाएंगी कि कौन सी सही है कौन सी गलत है, तो यहां से याद रख लेना कि सरस है, विशुद्ध है, शक्तिशाली नहीं, प्रतिभा है एंड प्रौढ़ता भी है और माधुर्य भी अपूर्व है। लेकिन अगली बात यहां पर क्या रखनी है आपको याद कि विप्रलंब श्रृंगार, विप्रलंब आपको किसका कहा जाता है देखना, वियोग श्रृंगार को ही विप्रलंब श्रृंगार कहा जाता है। वियोग श्रृंगार ही अधिकतर इन्होंने लिखा है, ये बात पर जोर दिया गया है देखना, इसीलिए ये बोल्ड की गई है, इसी को आप ध्यान में रखेंगे। ये कह रहे हैं कि श्रृंगार का तो ठीक है कि इनके श्रृंगार चित्रण इन्होंने या श्रृंगार वर्णन सबसे ज्यादा इन्होंने आकर्षक रूप में किया है, लेकिन यहां पर याद रख लेना है कि श्रृंगार का कौन सा रूप रखा, विप्रलंब श्रृंगार। ठीक है, ये आप भारतीय काव्यशास्त्र में आगे पढ़ेंगे कि रस के अंतर्गत आता है, देखना आपका ये जो श्रृंगार रस है उसके अंतर्गत आप पढ़ेंगे कि श्रृंगार रस के दो भेद हैं, एक संयोग है एक वियोग है। ठीक है, वियोग की भी आगे कितने <clears throat> भेद हैं उसको आपको देखना है कि वियोग की आपकी तीन इसमें ये माने जाते हैं भेद, लेकिन उसकी फिर दशाएं आती हैं आगे, तो वो दस दशाएं हैं। ठीक है, वहां से आप देखेंगे कि चिंता से लेकर के मरण तक ऐसी कुछ दशाएं रहती हैं, तो वो हम आगे जानेंगे भारतीय काव्य शास्त्र में। ठीक है, अभी फिलहाल आपको इतना ही याद रख लेना कि इसमें क्या था, वियोग श्रृंगार प्रधान रहा। आगे कहते हैं कि प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और धीर पथिक तथा जमादानी का ऐसा दावा रखने वाला ब्रज भाषा का दूसरा कवि नहीं हुआ। मतलब ये बहुत ही आ, मतलब जिसको आप कह सकते हैं कि श्रेष्ठ कवि रहे प्रेम के। ठीक है, और जमादानी का ऐसा दावा रखने वाला, मतलब जो एक बार कह दी कोई बात तो समझ लीजिए कि उस पर वो अड़िग है, तो ऐसा दावा रखने वाला ब्रजभाषा का कोई भी दूसरा कवि नहीं रहा। ये कथन इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट कथन है देखना, और ये कथन पहले पूछा भी गया है परीक्षा में, तो इसको भी आप याद रखिए। इन्होंने यानी कि घनानंद ने अपनी कविताओं में बराबर सुजान को संबोधन किया है, जो श्रृंगार में नायक के लिए और भक्ति भाव में भगवान कृष्ण के लिए प्रयुक्त मानना चाहिए। तो ये बात भी बहुत ही सही बात है इसकी देखना कि इन्होंने क्या किया, अपनी कविताओं में सुजान शब्द का तो संबोधन किया, लेकिन ये श्रृंगार में नायक के लिए और भक्ति भाव में भगवान कृष्ण के लिए ही प्रयुक्त मानना चाहिए हमें। और यही बात जो है वो सत्य भी है कि इन्होंने कहा जो प्रेम था वो पहले सुजान के लिए रहा, लेकिन धीरे धीरे यही प्रेम जो परिणत हुआ किसके लिए, भगवान कृष्ण के लिए। ठीक है, तो इस चीज को याद रखिए, मोस्ट है ये पंक्ति भी। तो ये घनानंद की बहुत पंक्तियां देखना, घनानंद की नहीं सॉरी घनानंद के संदर्भ में, और घनानंद की अपनी पंक्तियां भी महत्वपूर्ण हैं, उनको हम जानेंगे आगे।
ठीक है, तो फिलहाल यहाँ पर शुक्ल के ही इतने सारे कथन है, देखना मैंने तो कुछ चुनिंदा ही रखे हैं, इसके अलावा भी आपको बहुत ज्यादा मिल जाएंगे अपनी बुक्स में, तो वहां से आप देखिएगा। मेरे हिसाब से जो जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट थे वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं, लेकिन आपको इन्हीं से ही संतुष्ट नहीं होना है। जितना ज्यादा आप इसको पढ़ सकते हैं कि किस लेखक ने, किस आलोचक ने इसके बारे में क्या कहा है, वो आपके लिए काफी हद तक सही रहेगा। ठीक है, कविता इनकी भाव पक्ष प्रधान है। देखिए ये वाला कथन भी आपको लाइन में पूछा जा सकता है, देखना कि इनकी कविता भाव पक्ष प्रधान है या बुद्धि पक्ष है या हृदय पक्ष प्रधान है, ऐसे करके आपको पूछा जा सकता है, देखना। ठीक है, बुद्धि पक्ष इसमें नहीं है, देखना यहाँ पर ये चीज ध्यान रखिएगा। ये बोल रहा है कि इनकी भाव पक्ष प्रधान है और कोरे विभाव पक्ष का चित्रण इसमें कम मिलता है, तो विभाव पक्ष जो है वो इसमें कम है। प्रेम की अनिर्वचनीयता का आभास घनानंद ने विरोधाभासों के द्वारा किया है। ठीक है, विरोधाभासों से हम क्या समझते हैं कि जैसे वो कहती हैं, मतलब ये आप देखेंगे कि घनानंद जो है प्रेमिका से प्रेम करता है, लेकिन प्रेमिका जो है उससे क्या है, इनकार कर देती है। तो ये विरोधाभास है इसमें, इसको याद रख लेना कि प्रेम की अनिर्वचनीयता का आभास जो है वो घनानंद के विरोधाभासों में आपको देखने को मिलता है। इस बात को याद रखिए, ये भी मोस्ट है इनकी पंक्ति, पंक्ति नहीं सॉरी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की जो पंक्ति है जो इनके संदर्भ में रही है। ठीक है, इसको याद रखना पड़ेगा। और इसके साथ ही साथ आपको एक और चीज याद रखनी है, देखिए कौन सी एक पंक्ति आती थी इसके संदर्भ में देखना, जो इन्होंने मतलब विरोधाभास का चित्रण करने वाली पंक्ति है जो प्रेम की अनिर्वचनीयता में, वो था, हाँ, तुम कौन सी पार्टी पड़े हो लला, मन लेहू पे देहू छटांक नाही। ठीक है, तो इस वाली पंक्ति में ये याद रखना है आपको कि इन्होंने क्या किया है, विरोधाभासों का चित्रण किया है कि वो खुद उससे प्रेम कर रहे हैं लेकिन प्रेमिका जो है उससे प्रेम नहीं कर रही है। तो ये कह रहे हैं कि तुम कौन सी पार्टी पड़े हो। ठीक है, तो आगे ये क्या कहते हैं कि भाषा पर जैसा अचूक अधिकार इनका था वैसा और किसी कवि का नहीं रहा। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, ये भी पुराने पेपर में पूछी हुई है, देखना। ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आपको ये लाइन भी दिख जाएगी कि भाषा पर जैसा अचूक अधिकार इनका था वैसा और किसी कवि का नहीं। भाषा इनके हृदय के साथ जुड़कर ऐसी वशवर्तनी हो गई थी कि ये किसी ये उसे अपनी अनूठी भावभंगी के साथ साथ जिस रूप में चाहते थे उस रूप में मोड़ सकते थे। तो मतलब जिस तरीके से हम ये कब हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा ना कबीर को कि वो क्या रहा, वाणी का डिक्टेटर, तो काफी हद तक ये कह रहे हैं यहाँ पर शुक्ल भी इसके बारे में कि भाषा को ये जिस रूप में मोड़ना चाहते थे उस रूप में मोड़ सकते थे, ऐसा अधिकार था इनका भाषा के ऊपर। ठीक है, तो ये लाइन भी महत्वपूर्ण है देखना भाषा के संदर्भ में। लक्षणा का विस्तृत मैदान खुला रहने पर भी हिंदी कवियों ने उसके भीतर बहुत ही कम पैर बढ़ाया।
एक घनानंद ही ऐसे कवि हुए हैं जिन्होंने इस क्षेत्र में अच्छी दौड़ लगाई। तो देखिए शब्द शक्ति से संबंधित अगर हम बात करें कि इनके काव्य में हमें कौन सी शब्द शक्ति देखने को मिलती है, तो आपको यहाँ पर याद रख लेनी है जो लक्षणा शब्द शक्ति रही है उसमें। जबकि इससे पहले हमने देव कवि के बारे में पढ़ा था तो उन्होंने अभिधा शब्द शक्ति, तो लक्षणा का मतलब है सामने सीधी बात न कहकर किसी दूसरे लक्षण को प्रस्तुत करना उसमें, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर इससे याद रखना है, देखना महत्वपूर्ण है ये कि किस कवि में कौन सी शक्ति प्रधान रही है शब्द शक्ति, तो याद रख लेना है आपको यहाँ पर लक्षणा शब्द शक्ति। ओके, ये हो जाएगा यहाँ से ऊपर था भाषा पर और यहाँ पर हो गया शब्द शक्ति से संबंधित। देखिए ये कथन ही आपको ज्यादा हेल्प करेंगे और प्रश्न आपको इन्हीं के अकॉर्डिंग बनेंगे, इसलिए इनको अच्छे तरीके से याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए इन्होंने संयोग और वियोग दोनों पक्षों को लिया, पर वियोग की अंतर्दशाओं की ओर दृष्टि अधिक रही। ये बार बार आ रहा है कि वियोग को ज्यादा माना। वियोग श्रृंगार के प्रधान मुक्तक कवि, ये भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि वियोग श्रृंगार के प्रधान मुक्तक कवि किसे माना जाता है, तो ध्यान रख लेना ये भी घनानंद को माना जाता है। और किसने माना? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही माना है। प्रेम की पीर ही को लेकर इनकी वाणी का प्रादुर्भाव हुआ। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि प्रेम की पीड़ा को लेकर के ही इन, इन्होंने अपनी वाणी का प्रादुर्भाव किया है, ठीक है। और इन्होंने कुछ भी नहीं रखा, सिर्फ और सिर्फ प्रेम की पीड़ा को ही इन्होंने अभिव्यक्त किया। ये बात इनके बारे में महत्वपूर्ण है। घनानंद ने न तो बिहारी की तरह विरह ताप को बाहरी माप से मापा है, न बाहरी उछल कूद दिखाई है। जो कुछ हलचल है वह भीतर की ही है। ये कहता है कि जो विरह ताप है वो सिर्फ दिखावे का नहीं है, बल्कि वो उछल कूद जो भी है वो उसके अंतर्मन की ही रहेगी। ये भी पंक्ति महत्वपूर्ण हो सकती है देखना। घनानंद उन बिरले कवियों में है जो भाषा की व्यंजकता बढ़ाते हैं। शुक्ल का कथन, भाषा का ऐसा बेधड़क प्रयोग करने वाला हिंदी के पुराने कवियों में दूसरा नहीं हुआ। भाषा के लक्षण और व्यंजक बल की सीमा कहां तक है, इसकी पूरी परख इन्हीं को थी, ठीक है। वियोग वर्णन भी अधिकतर अंतर्निवृत्ति निरूपक है, बाह्य अर्थ निरूपक नहीं। तो ये बोल रहा है कि वियोग वर्णन जो है वो इनका ज्यादातर क्या है, आंतरिक ही है। मतलब यहाँ पर ये जो दोनों पंक्तियां ना, ये वाली और ये वाली, ये एक दूसरे की पूरक ही हैं। तो इनको आप थोड़ा सा देखिए, थोड़ा सा घुमा फिरा के हो सकता है आपको इनको पूछा जाए, बाकी ये पंक्तियां आपको बिल्कुल ऐसी ही रहेंगी, ठीक है। और इन्हीं पंक्तियों के आधार पर आपको इनके प्रश्न बनाने हैं। ये था आचार्य रामचंद्र शुक्ल, शुक्ल के महत्वपूर्ण कथन जो इन्होंने इसके संदर्भ में कहे हुए हैं, ठीक है। तो इनको आप एक बार देखिए, और अगर आपके पास अभी बुक नहीं है तो फिलहाल आपको ये शुक्ल वाणी की पीडीएफ में मिल जाएगी। जैसे ही बन जाएगी तो मैं आपको वो ग्रुप में भेज दूंगा, ठीक है। उसको आप देखते रहिए खुद से। यहां तक ठीक है।
हम्म
हाँ जी सर।
शैलजा आपके पास नेटवर्क नहीं है, देखना आपके पास नेटवर्क कम है शायद, नेटवर्क देख लीजिए। जिन लोगों के पास नेटवर्क नहीं है वो नेटवर्क देखिए अपना, है ना, तभी ठीक रहेगा, नहीं तो फिर मुश्किल हो जाएगी। शैलजा के पास नहीं है या सरिता के पास नहीं है, किसके पास नहीं है? हरीश लाइब्रेरी में ही है या रूम, रूम से क्लास देख रहे हैं आज? अच्छा लाइब्रेरी से, ओके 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 ठीक है, लाइब्रेरी से भी देख रहे हैं तो अच्छा है। चलिए ये थे आचार्य रामचंद्र शुक्ल के मत। अब हम देखेंगे इसके बाद अपना जो अन्य विद्वान रहे हैं उनके जो मत रहे हैं उनको देख लेते हैं एक बारी। तो नेटवर्क देखिए आप सरिता सही से, किसी से वाईफाई वगैरह ले लीजिए, क्योंकि अगर देखिए थोड़ा सा भी ऐसे नेटवर्क में खराबी आ जाती तो फिर मुश्किल हो सकता है। वैसे तो आपके पास रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, पर रिकॉर्डिंग के लिए भी आपके पास थोड़ा सा नेटवर्क होना बहुत जरूरी है, ठीक है। रिकॉर्डिंग ठीक चल रही है? रिकॉर्डिंग सुनने में कोई परेशानी तो नहीं आ रही है? रिकॉर्डिंग क्लास चलिए ठीक है, ठीक है।
नो सर ठीक है।
तो घनानंद प्रेम के गंभीर कवि हैं, ऐसा भी पूछा जा सकता है, प्रेम का गंभीर कवि, तो विश्वनाथ त्रिपाठी ने इनको कहा। वियोग में सच्चे प्रेम, सच्चे प्रेम, वियोग में सच्चे प्रेमी जो वेदना सहता है, या सच्चा प्रेमी होगा यहाँ पर, वियोग में सच्चा प्रेमी जो वेदना सहता है उसके चित्त में जो विभिन्न तरंगें उठती हैं उनका चित्रण घनानंद ने किया है। यहाँ पर सच्चा होगा, ठीक है। वियोग में सच्चा प्रेमी जो वेदना सहता है उसके चित्त में जो तरंगें उठती हैं उनका चित्रण ये बोल रहा है कि घनानंद ने किया है। भाई ये प्रेम क्या है? प्रेम का गंभीर कवि है, और जो अवस्थाएं मतलब प्रेम में विरह में होती हैं उन चीजों को इन्होंने क्या किया है, सही तरीके से चित्रित किया है। ये विश्वनाथ त्रिपाठी हिंदी साहित्य का सरल इतिहास में कहते हैं, ठीक है। कौन से ग्रंथ में इन्होंने कहा ये बात? हिंदी साहित्य का सरल इतिहास, ठीक है, ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना ये वाला। विरह तो घनानंद की पूंजी ठहरा है। तो इसके बाद रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि ये तो भाई इनकी पूंजी है, संपत्ति है एक तरीके से, विरह है। कौन कह रहे हैं? रामधारी सिंह दिनकर। और काफी हद तक ये बात सही भी है इनकी देखना, क्योंकि जितने भी हमने अभी तक इससे पहले के कथन पढ़े उन सभी कथनों में हमने क्या देखा, विरह की प्रधानता, वियोग पक्ष की प्रधानता, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। आगे रामधारी सिंह दिनकर का एक और कथन है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है देखना और मोस्ट इंपॉर्टेंट कथन है, ये भी आपको प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा हुआ है, जो रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं। ये कहते हैं कि रीतिकाल की बौद्धिक विरह अनुभूति, यहाँ पर फिर से वही बात आ गई, निष्प्राणता और कुंठा के वातावरण में घनानंद की पीड़ा की टीस सहसा हृदय को चीर देती है।
ठीक है, ये बोल रहा है कि रीतिकाल में यहाँ पर विरह, कुंठा वगैरह वगैरह जो भले ही रही हैं, लेकिन इस टीस जो घनानंद की पीड़ा है उसकी टीस जो है वो हमारे हृदय को ही चीर देती है और मन जो है वो सहज ही मान लेता है कि दूसरों के लिए किराए पर आंसू बहाने वालों के बीच ये एक ऐसा कवि है जो सचमुच अपनी पीड़ा में ही रो रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्तियां देखना ये, और इसको ज्यादा आपको यहां से याद रखना है कि किराए पर आंसू बहाने वाले कवियों में केवल एक ऐसा कवि रहा जो सचमुच अपनी पीड़ा में रो रहा है। आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि यह कथन रामधारी सिंह दिनकर ने किस कवि के संदर्भ में कहा है, तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि रामधारी सिंह दिनकर ने जो घनानंद रहे हैं देखना उनके संदर्भ में कहा था। तो आज भी आप देखते हैं ना, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जो अगर कोई प्रेम में ऐसे डूबा हुआ हो तो उसको घनानंद की संज्ञा दे देते हैं। ठीक है, तो ये चीज आप याद रखिए। घनानंद की भाषा सरल और स्वाभाविक है, जिसमें लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ प्रधान है। तो अभिधार्थ ना होकर यहाँ पर क्या है, लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ। ये कौन मानते हैं, डॉक्टर वासुदेव सिंह ने माना है। तो इन्होंने भाषा के संदर्भ में ही कहा, देखना ये चीज आप याद रखेंगे। और रामधारी सिंह दिनकर जो है इनकी पीड़ा को लेकर के लिखते हैं, ठीक है, विरह को पूंजी मानते हैं इनका, ठीक है, ये ध्यान रखना है। आपको प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है देखना कि विरह घनानंद की, विरह को घनानंद की पूंजी किसने माना, रामधारी सिंह दिनकर। जरूरी नहीं है कि आपको कथन कथन ही पूछा जाएगा, उस कथन से आपको क्वेश्चन बनाना है कि प्रेम का गंभीर कवि किसे माना जा सकता है। तो याद रख लेना है कि ये इसी घनानंद को माना जा सकता है। और किसने कहा, विश्वनाथ त्रिपाठी ने कहा सरल इतिहास में, ठीक है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए, उसके बाद जो अन्य विद्वानों के मतों में डॉक्टर बच्चन सिंह, बच्चन सिंह ने इसके संदर्भ में दो कथन कहे हैं, हालांकि और भी कथन हैं, और बच्चन सिंह की बुक की पीडीएफ आपके पास ऑलरेडी है, उसको देखिए, खोलिए उसको, वहां पर आपको ये मिल जाएगा कि इन्होंने क्या कही है इसके बारे में चीजें। ये कहते हैं कि घनानंद प्रेम की यातना के कवि हैं। अब यहां पर देखिए यातना का कवि, इसको भी याद रखना है, प्रेम की यातना का कवि। प्रेम का ऐसा आवेग न ठाकुर में है और ना ही बोधा में है। तो ये कह रहे हैं कि रीति मुक्त कवि ठाकुर और बोधा भी हुए, उन्होंने भी प्रेम में लिखा, लेकिन प्रेम और की जो यातना रही, जो पीड़ा रही, जो आवेग इन्होंने रखा, वो उन दोनों कवियों में हमें देखने को नहीं मिलता। वियोग के मूर्तिमान कवि हैं, ठीक है, ये भी आपको पूछा जा सकता है देखना, वियोग का मूर्तिमान, यातना का कवि, कितने उपनाम रहेंगे, सारे के सारे आप उपनामों की श्रेणी में इनको रख सकते हैं देखना, यातना का कवि, मूर्तिमान कवि, सॉरी वियोग के मूर्तिमान, ठीक है, जो हमने पीछे पढ़े थे, हमने तो शुक्ल के आधार वाले ही रखे थे, लेकिन इन नामों को भी आप उसमें ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब जो डॉक्टर नगेंद्र का मोस्ट इंपॉर्टेंट कथन है देखना, इसको भी याद रखिएगा। डॉक्टर नगेंद्र क्या कहते हैं, घनानंद के प्रेम का उदय अवश्य सुजान के शरीर से हुआ था। किससे हुआ कि इनके प्रेम का उदय जो है वो सुजान के शरीर से हुआ, पर उसकी परिणति सुजान यानी सु और ज्ञान मतलब परमेश्वर में हुई थी। ये चीज आपको ध्यान रख लेना है कि पहला इनका प्रेम का उदय जो है वो सुजान से हुआ शुरू, लेकिन यही सुजान धीरे धीरे सुज्ञान यानी कि परमेश्वर के लिए इनका प्रेम रहा। तो ये बात इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देखना, इसको याद रखिए। ये ना सिर्फ डॉक्टर नगेंद्र ने मानी बल्कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी इस बात को स्वीकार किया था पहले, ठीक है, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। ओके, आगे आता है यहाँ पर देखिए रामस्वरूप चतुर्वेदी के दो कथन, ये भी इनके बारे में कुछ कह रहे हैं, देखना। घनानंद ने भाषा की वास्तविक शक्ति को पहचाना, है ना, यही चीज आपको रामस्वरूप चतुर्वेदी से याद रख लेना है, भाषा की वास्तविक शक्ति को पहचान कर उद्घाटित किया, ठीक है। घनानंद ने मौन को, मौन के भाव को कारुणिक, जो ये कारुणिक रूप होगा यहां पर देखना, घनानंद ने क्या किया, मौन के भाव को कारुणिक रूप में नहीं बल्कि दार्शनिक निष्पत्ति के रूप में ग्रहण किया है। करुणा को इसने किस रूप में क्या किया है, ये कह रहा है कि भाव को जो है वो करुणा के रूप में नहीं बल्कि दार्शनिक निष्पत्ति के रूप में इन्होंने ग्रहण किया है, जो इनका मौन रहा है, ठीक है। लौकिक प्रेम की दीक्षा पाकर ही ये पीछे भगवत प्रेम में लीन हुए, ठीक है। लौकिक मतलब सांसारिक प्रेम की दीक्षा पाकर ही ये बाद में क्या हुआ, ईश्वरीय प्रेम में लीन हुए। और कविता इनकी भाव पक्ष प्रधान है, कोरे भी भाव पक्ष का चित्रण इसमें कम मिलता है। अच्छा, ये वाली पंक्ति हमने पीछे भी पहले पढ़ ली थी, ठीक है, इसको याद रखिए, शुक्ल की पंक्ति है, देखना ये। यहाँ पर आपका घनानंद जो है वो लगभग लगभग अब समाप्त है, ठीक है। तो ये था घनानंद, और घनानंद के संदर्भ में जो आलोचकों के मत हैं, आलोचकों के मत को थोड़ा सा अच्छे से देखना है। मैक्सिमम टाइम आपको शुक्ल से संबंधित पंक्तियां ही पूछी जाती हैं देखना, और उसी के आधार पर ही जो अन्य प्रश्न बनते हैं इनकी भाषा को लेकर के, इनके विरह को लेकर के, या फिर इनकी अन्य चीजों को लेकर के, भावों को लेकर के कि इनके काव्य में कौन से भाव रहे, उन सब चीजों को आपने इनकी पंक्तियों से ही याद रखना है, ठीक है। इससे बाहर मेरे हिसाब से आपको जाने की जरूरत नहीं है, तो इसी को आपने याद रखना है। अब जो अन्य कवि आते हैं देखना रीति मुक्त काव्यधारा के, उनके बारे में थोड़ी थोड़ी चीजें हैं, उनको आप एक बार देखिए। यहाँ पर बोधा के बारे में थोड़ा सा रखा है, बाकी जो रचनाकार हैं जो पीजीटी की क्लास में पढ़ा था आपको वही याद रखना है, कोई एक्स्ट्रा यहाँ से आपको नहीं पूछा जाएगा, वहां पर ही मैंने इनके बारे में आपको बिल्कुल डिटेल से बताया हुआ है। आलोचकों के मत वैसे इनसे रिलेटेड ज्यादा नहीं है, लेकिन अगली क्लास में मैं उनको अच्छे से आपको बता दूंगा। यहाँ पर बोधा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं आगे कुछ और, ठीक है। तो सबसे पहले बोधा, पूरा नाम था इनका बुद्धि सेन। पन्ना नरेश खेत सिंह इन्हें प्रेम से बोधा कहते थे और यही बाद में इनका नाम भी हुआ और अपना लेखन भी इन्होंने इसी नाम से ही किया था। प्रेमिका थी इनकी सुभान, सुभान जो रही ये एक वैश्या थी, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। और जिस तरीके से देखना इनकी सिमिलैरिटीज घनानंद से कैसे है। घनानंद की प्रेमिका का नाम था सुजान, इसकी हो गई सुभान। घनानंद की दो रचनाएं थी, इश्कनामा, इश्क सॉरी इश्कलता और विरह लीला। इसने लिखा इश्कनामा और विरह बारिश, बस दो ही रचनाएं थी इसकी, बाकी तो नहीं है। मतलब काफी हद तक ये क्या रहा, घनानंद के जैसा ही मिलता जुलता इसका रचनाओं के नाम भी रहे और प्रेमिका का नाम भी रहा है। माना यह जाता है कि जिस प्रेमिक, जिस वैश्या से ये प्रेम करते थे, इसी वैश्या से जो राजा रहे हैं वो भी प्रेम करते थे। अब चलेगी तो राजा की ही, तो राजा को जब ये बात पता चली तो उन्होंने इसको छह वर्ष का क्या कर दिया, देश निकाला दे दिया, निष्कासित कर दिया इसको भी राज्य से। और जब ये छह वर्ष, छह वर्ष नहीं सॉरी छह मास, छह मास के लिए उससे दूर रहे तो इसने विरह वारिश नामक रचना रच डाली, ठीक है। लेकिन जब ये वापिस उसके बाद लौटे तो घनन जो है इसकी विरह वारिश को सुन करके, इस रचना का, रचना के पदों को सुन करके क्या हुए, बहुत ज्यादा प्रसन्न हुए और इन्होंने खुश होकर जो है बोल दिया राजा ने कि भाई बता तुझे क्या चाहिए। तो इनके मुख से अनायास ही निकल पड़ा सुभान अल्लाह, या फिर इन्होंने कहा, दो अर्थ हो सकते हैं इसके कि भाई ईश्वर की कृपा से इसको सुभान मिल जाए, या फिर जो है उसको शुक्रिया अदा कर दिया राजा को कि भाई थैंक यू, आपने मुझे मतलब इस काबिल समझा, ठीक है। तो राजा ने खुश होकर सुभान अल्लाह मतलब सुभान को ही इसे दे दिया था और इस तरीके से इनको जो अपना प्रेम मिल जाता है। लेकिन घनानंद का प्रेम जो है वो उन्हें नहीं मिलता, लेकिन उनका जो प्रेम है वो ईश्वरीय प्रेम में परिणत हो जाता है। ये चीज यहाँ पर ध्यान में रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात इनसे यही है। तो यहाँ पर ध्यान रखने लायक बात क्या है आपको देखना, आपको सिंपल इतना सा याद रख लेना है कि इनकी इनकी जो प्रेमिका रही उसका नाम क्या था, सुभान था, और कितने वर्ष, कितने जो समय के लिए इनको बाहर निकाल दिया गया था राज्य से, तो याद रख लेना है कि छह महीने के लिए। छह महीनों में उन्होंने कौन सी रचना रची, तो विरह बारिश की रचना उन्होंने उस दौरान की थी, इसको आप याद रखिएगा। और दोनों ही रचनाएं इनकी क्या हैं देखना, दोनों रचनाएं इनकी मुक्तक हैं, ठीक है। तो मुक्तक रूप है इनकी रचनाओं के। तो कविता काल इनका वैसे 1830 से विक्रमी संवत 1860 तक का ही माना जाता है। इनका जो एग्जैक्टली समय है देखना वो नहीं मिलता है, ठीक है, इसको याद रखिए। इनकी जो प्रमुख कृतियां दो ही हैं, इश्कनामा और विरह बारिश, इसके अलावा कोई रचना नहीं मिलती। इश्कनामा को विरही सुभान दंपत्ति के नाम से भी जाना जाता है। ये सिंगल इन्वर्टेड करना भूल गया मैं, इसको आप कर लीजिएगा सिंगल इन्वर्टेड में कि विरही सुभान दंपत्ति विलास के नाम से इन्हें जाना जाता है। तो ये महत्वपूर्ण है देखना, और यह इनका प्रेम आधारित मुक्तक काव्य माना जाता है, तो प्रेम पर आधारित है। और दूसरी इनकी विरह बारिश जो माधवानल कामकंदला, इसको याद रख लेना, विरह बारिश जो है ये माधवानल कामकंदला से प्रेरित कृति है। तो मतलब हम ये कह सकते हैं कि ये इनकी प्रेमाख्यानक पद्धति पर आधारित रचना है, यानी कि सूफी प्रेमाख्यानक पद्धति पर आधारित रचना, ठीक है। ऐसे प्रश्न आपको पूछा जा सकता है कि सूफी प्रेमाख्यान प्रेमाख्यानक पद्धति पर आधारित रचना कौन सी रही, तो याद रख लेना आपको विरह वारिश। विरह वारिश में किसके विरह का वर्णन है, सुभान और जो आपका बोधा रहे हैं उनके विरह का, ठीक है, ये ध्यान में रखिए। ओके, तो यही दो कृतियां मिलती हैं इनके बारे में देखना, और कोई खास बात इनसे आपको याद रखने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन फिर भी इनकी जो कुछ एक प्रमुख पंक्तियां आती हैं, शुक्ल और डॉक्टर बच्चन सिंह की दो पंक्तियां इनके बारे में महत्वपूर्ण है, दो दो पंक्तियां, इनको एक बार आप देखिए। बोधा एक रसोन्मत्त कवि थे, ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए कि देखिए ये मैंने आपको यूट्यूब में भी बताया है, देखना पहले एक छोटा सा वीडियो बनाया है उसमें कि चारों पांचों जो रीतिकालीन कवि रहे हैं ना, उनके संदर्भ में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं। जैसे घनानंद को कहा जाता है प्रेम की पीर या फिर साक्षात रसमूर्ति, इन्हें कहा जाता है रसोन्मत्त कवि, और आलम जो थे उन्हें कहा जाता है प्रेमोन्मत्त कवि, ठीक है। इस तरीके से आप देखेंगे ना कि ये चीजें आपको इनसे ध्यान रख लेनी है कि रसोन्मत्त कवि कौन सा था, और दूसरी तरफ आपको याद रख लेना है प्रेमोन्मत्त कवि कौन सा था, साक्षात रसमूर्ति कौन था, या फिर कुछ और जो चीजें रही हैं उनसे संबंधित जो बातें हैं उनको आप यहाँ पर याद रखेंगे, ठीक है। और सच्ची उमंग का कवि किसको कहा जाता है, तो वो थे आपके ठाकुर, ठीक है। तो इनको याद रख लेना है, एक सच्ची उमंग का है, एक रसोन्मत्त है, एक प्रेमोन्मत्त है। तो प्रेमोन्मत्त कवि जो हो जाएंगे वो हो जाएंगे आपके देखना आलम। इसको याद रखिए, और ये एक जगह ही आप याद रखेंगे तो ज्यादा अच्छे से रहेगा याद, ठीक है। आलम क्या हो जाएंगे, प्रेमोन्मत्त हो जाएंगे, और ये रसोन्मत्त हो जाएंगे। सच्ची उमंग का ठाकुर हो जाएगा, साक्षात रसमूर्ति जो है वो कौन हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका घनानंद, और प्रेम की पीर का कवि भी घनानंद। और लास्ट में जो द्विजदेव आता है देखना, वो आपका क्या था, ये था आपका जो प्रकृति वर्णन या ऋतु वर्णन में बेजोड़, ठीक है। ये चीज याद रखनी है इन पांचों से जो महत्वपूर्ण है, ठीक है। लास्ट में देख लेना इसको चाहे एक बार फिर से आप। ओके, तो यहाँ पर शुक्ल कहते हैं कि ये रसोन्मत्त कवि थे, मतलब रस में उन्मत्त रहने वाले कवि थे और अपने समय के प्रसिद्ध कवि। प्रेम मार्ग के निरूपण में इन्होंने बहुत से पद्य कहे हैं, ये शुक्ल ने इनके बारे में कही थी पंक्ति। प्रेम की पीर की व्यंजना भी इन्होंने बड़े मर्म स्पर्शनी युक्ति से की है, तो यहाँ पर ये भी प्रेम की पीर की व्यंजना ही कर रहे हैं, देखना मर्म स्पर्शनी रूप से की है विरह बारिश में, इनके संदर्भ में ये कहते हैं, देखना ध्यान रखिएगा। इसके अलावा शुक्ल कहते हैं कि इनके स्वभाव में भी फक्कड़पन कम नहीं था। नेजे, कटारी और कुर्बान वाली बाजारू ढंग की रचना भी इन्होंने कहीं कहीं की है। जो कुछ हो ये भावुक और रसिक, सॉरी भावुक और रसज्ञ कवि थे, मतलब भाव और रसज्ञ मतलब रस को चित्रित करने वाले, ठीक है, इसमें कोई भी संदेह नहीं रहा, ठीक है, इनको ध्यान में रखना। ये शुक्ल कहते हैं, देखना शुक्ल के तीन कथन इसके बारे में महत्वपूर्ण हो सकते हैं, बाकी कोई खास कथन इसमें है नहीं कि आपको पूछा जा सकता है, लेकिन ये तीनों महत्वपूर्ण है, सबसे जरूरी है ये बात। बोधा ने दरबारी संस्कृति के बीच भी आत्मनिष्ठा के भाव को व्यक्त किया है कि ये दरबारी संस्कृति में रहे, लेकिन आत्मनिष्ठा यानी कि जो स्वयं के लिए उन्होंने सुभान अल्लाह क्या कहा राजा के समक्ष ऐसा ऐसा जो साहस है कम कवियों में देखने को मिलता है। तो इसलिए कह रहे हैं कि आत्मनिष्ठ कवि भाव को भी इन्होंने व्यक्त किया डॉक्टर बच्चन सिंह। एंड ये हिंदी साहित्य के दूसरा इतिहास में कहते हैं, देखना इसको याद रखिएगा। ठाकुर की तरह बोधा भी मस्त थे और उनमें सस्तापन भी था। ये कह रहे हैं कि ठाकुर की तरह बोधा भी जो रहे हैं वो मस्त थे पर उनमें सस्तापन था, ये ध्यान रखना है, बच्चन सिंह कहते हैं। तो ये था आपका ठाकुर, ये बोधा और जो घनानंद थे उनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण चीजें, इनको आप याद रखिए। बाकी जो अन्य रचनाकार बचते हैं तीन नाम, जिसमें आलम और आपका जो द्विजदेव है एंड एक नाम और रहता है आपका देखना ठाकुर। उनके बारे में कोई खास बात नहीं है, इनमें सिंपली एक आलम का ही नाम है देखना जो ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो इसको मैं आपको बताता हूं अगली क्लास में। फिलहाल आज के लिए करेंगे हम इतना ही।